हेलो फ्रेंस वेलकम टू यू के तैयारी आज जो डिस्कुस करने वाले हैं भारत की संस्कृति से रिडिटीड कुछ इंपॉर्टिटिव टाइप किस्ट आंसर तो चले स्टार्ट करते हैं फॉस्ट पर्षयन है अमीर खुसरो किस साशक के दर्वारी कवी थी ओप्षयन है इसमें चंद्र गुपत दुतिया अलावदीन खिल जी कुटूब दीन एवक या हर्स वर्धन तो इसका right answer होगा वो है उप्षयन बी अलावदीन खिल जी के समाई में अमिर खुसरो दरवारी कवी थे ठीक है नेक्स्ट है महात्मा बुद्ध ने अपना पर्थम धर्म चक्र परवतन किस इस्थान पर दिया था तो उप्शन देख लीजे लुंबनी, शारनाथ, पाटली पुत्र, वैशाली तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उप्शन B, शारनाथ नेक्स्ट आस में निमलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के परचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था इसका उप्शन है दादू, कवीर, रामनंद, तुलसिलास तो आप्शन जो राइट आंसर है आप्शन C, ठीक है रामनंद ने अपने संदेश की परचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रेशन पे सिखू के किस गुरु का जन्म पतना साहिब में हुआ था तो आप्शन है इसमें गुरु नानक देव, गुरु गोविन सिंग, गुरु तेग बहादर, गुरु अर्जन देव ठीक है तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है गुरु गोविन सिंग आप्शन B is the right answer गुरु गोविन सिंग का जन्म पतना शाहिप में हुआ था नेक्स्ट है राग मिया की मलहार का रच्यता किसे माना जाता है आप्शन है इसमें तानसेन, बेजू बावडा, अमीर खुजरो, श्वामे हरीदाश ठीक है तो इसके जो राइट आंसर है वो है आप्शन ए, तानसेन, तानसेन, मिया की मलहार की रच्यता है नेक्स्ट है मध्या प्रदेश में पर्तिवर्स, अखिल भारतिय, शास्त्रिय, नृत्य, उत्सव कहां आयुजित किया जाता है तो इसके आप्शन देख लिजे निम्ने दृत्य सैल्यों में किसका उद्गम पूर्वी भारत से है तो इसका आप्शन है कथकली, कुछिपूरी, भारत नाट्यम या मणिपूरी तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आप्शन D मणिपूरी का जो शंबंद है जो नृत्य सेली है माणी पूरी तो उसका उद्गम पूरी भारत से है आगे है बाउल गाइन कहां का एक लोक रूप है तो इसका उप्शन है गुजरात, बंगाल, करनाटक, पंजाब तो इसका जो राइट आंसर होगा उप्शन भी बंगाल गीधा जो एक नृत्या का रूप है किस राज्या से संबंध है ठीक है तो गीधा नृत्या की बात कीगई है तो उप्शन है इसमें पंजाब, हिमाच्यल प्रदेश, हरियाना, राजिस्थान तो इसका जो राइट आंसर है उप्शन ए पंजाब पंजाब से संबंधित है गीधा नृत्या नेक्स्ट केशन देखे इसमें निमलिकित में से कौन सा लोग जन जाती या नृत्या करनाटक से संबंधित है तो इसका अप्शन है यक्षगान, विधी, जात्रा या जोरा तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ओप्शन ए यक्षगान, यक्षगान को जो है करनाटक का जन जाती या नृत्या है नेक्स्ट है निमलिकित में से युद्ध संबंधि नृत्या कौन सा है तो इसका जो राइट आंसर है वो है ओप्शन भी मेघा लाइका बंबू रिद्या नेक्स्ट है बताए कौन सा लोग संगीत दिये गए इस्थानों से संबंधित नहीं है तो इसका ऑप्शन है कजरी वारा नसी विरहा कानपूर होली वरिज नौत्या की हाथ रास ठीक है तो इसका जो राइट आंसर है कि इसमें है विरहा कानपूर क्योंकि पूछा के संबंधित नहीं है तो विरहा कानपूर से संबंधित नहीं है कजरी जो संगीत है वो वारानसी का है होली वरिज का संगीत है और नोटन की हाथ राज का लेकिन जो विरहा है वो कानपूर का संगीत नहीं है तो यहां इससे संबंधित नहीं है नेक्स्टेस में नृत्य नाटक सूर्दास एवं शक्रिया किस पेशिवर जाती से संबंध रखते हैं तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन डी भवाई तो इसका नेक्स्टेस में से कौन सान लोग नृत्य जम्मो कस्मीर से संबंधित है इसमें ऑप्शन है जोरा, विधी, राव, सुईसेनी तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी राव राव जो है एक लोग नृत्य है जम्मो कस्मीर का नेक्स्ट है संगीत नाटक अकादमी द्वारा भारत्य सास्त्रिय नृत्य की रूप में मान्यता प्राप्त सत्रिय नृत्य मूलता कहां का है ठीक है तो सत्रिय नृत्य पूछे है कि कहां का है जो कि संगीत नाटक अकादमी द्वारा भारत्य सास्त्रिय नृत्य की रूप में मान्यता प्राप्द है सत्रिया निर्थय तो कहां का है तो इसमें option है त्रिपूरा अशम क्रानाटक या गुजरात तो इसका जो right answer होगा वो है option बी असम का है जो सत्रिया निर्थय होता है नेक्स्ट है आगे इसमें देखते हैं पंडित भीम सेंजोसी के क्रिया कलाब का छेत्र क्या रहा है तो इसका option है शाहित्या सास्त्रिया संगीत सिक्षा पत्रकारिता तो इसका जो right answer होगा वो है option बी सास्त्रिय संगीत पंडित भीम सेंजोसी का जो संब्द है वो है सास्त्रिया संगीत से आगे है इसमें उमाकांत और रमाकांत गुंडेचा बंधु क्या है तो इसका जो option है धुरूपद गायक है कत्पक नृतक सरोज संगीत है या तबला वादक इसका जो right answer होगा वो ह जो option देखिए तांशेन, बेजु बावडा, अमीर खुसरो, बड़े गुलाम अलीखा तो इसका जो right answer है वो है option C, अमीर खुसरो, जो है कि सितार के जलक कहे जाते हैं अमीर खुसरो नेक्स्ट है प्राचिन सिक्कों पर वेणा बजाते हुए दिखलाया गया हिंदु राजा कौन था तो इसमें option है बिक्रमादित्या, संबुद्र गुप्त, हर्सवर्दन, चंद्र गुप्त, मौर्या तो इसका जो right answer होगा option B, संबुद्र गुप्त प्राचिन सिक्कों पर वेणा बजाते हुए जो हिंदु राजा का जो चित्र बनाया गया है सिक्कों पर ठीक है तो वो है संबुद्र गुप्त का आगे इसमें निमलेखित मैंसे किसका संबंद सितारवादन से नहीं है ठीक है पूछा है नहीं है तो इसमें option है अमीर खुसरो, रविशंकर, उस् अलावदिन खान का है और अविशंकर का भी संबंद है सितारवादन से लेकिन अमजल अली खान का कोई भी संबंद नहीं है नेक्स्ट है मोना लिशा का सुपरशिद चित्र किसने बनाया था इसके option है माइकल एंजेलो लिया नार्दो द विंसी पिकाशो वान गोग तो इस नेक्स्ट है में पश्चिम बंगाल में फरसों पर चित्र कारे का कौन सा रूप प्रशिद है तो इसके option देखिए आईपना अलपना रंगोली कोलब तो इसमें जो राइट आंसर है वो है option B अलपना जो पश्चिम बंगाल में फरसों पर चित्र कारे की जाती है तो उसे अ पर मुगल चित्रकला का प्रभाव नहीं पड़ा 750 आप्ट्र आप्टJust पाट्री की दस्तकारी का उद्भाव कहां से हुआ तो इसके ऑप्शन है कस्मीर एड्स या अफगानिस्तान या सिंध ठीक है तो इसके जो राइट आंसर होगा ऑप्शन भी एड्स या से आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट है निमलखेद गुफा चित्रों में से सबसे पुराने चित्र कौन्स है तो इसके ऑप्शन है भीम बेटी का ऐलोरा अजन्ता या चितन वाशल ख defence ऐल्यों है तो इसके जो राइट आंसर होगा वह है अजन्ता चिकारी की जो बिसाई वस्तोव किस से संबंद्ध है उसका संबंद्ध पुछा तो option है जेन धर्म, बौध धर्म, वैशनो धर्म या श्रीव धर्म इसका जो right answer होगा वो होगा option B, बौध धर्म next है गुरु गोविन सिंग द्वारा खाल शा पंथ की स्तापना कप की गई तो option देखेस में 1599, 1699, 1770 या 1657 इसपी में ठीक है तो इसका जो right answer होगा वो है option B, 1699 इसपी में गुरु गोविन सिंग द्वारा खाल शा पंथ की नीव रखी गई 1699 इसपी में आगे हैं इसमें निमलिखित में निमलिखित चार वेदों में से किस एक में जादूई, माया और वसीकरण का वरणन है तो इसका option है रिगवेद, यजजरवेद, अर्थवेद, शामवेद तो इसका जो right answer होगा option C, अर्थवेद इसमें जादूई, माया या वसीकरण का वरणन है नेक्स्ट है जिवी टक निमलिखित में से किस से संबन दीथ है जैन्यों से, बौदों से, सिखों से या हिंदों से तो इसका right answer होगा वो है बौदों से नेक्स्ट है जिखों के धार्मिक स्थलों में निमलि मैसे कौन सा इस भारत में नहीं है तो option है इसमें ननकानर शाहिब, नादेड, पॉंटा साहिब, केशगर साहिब तो option A जो है right answer है ननकानर साहिब है जो कि धार्मिक स्थल है और वो भारत में नहीं है आगे हैं बौद जेन एवं ब्राह्मन धर्मों में कौन सी धार्ना एक जैसी है तो option देखे इसमें क्रमवाद का सिदान्त, आत्मा की अंस्वर्ता, इश्वर में विश्वास, कथूर तप वराग्या तो इसका जो right answer है वो है option A क्रमवाद का सिदान्त कौन बौद धर्म एवं जैन धर्म में प्राया है अहिंसा हिंसा त्री रतनिया सत्या तो इसका जो right answer है वो है option A अहिंसा जो की बौद धर्म और जैन धर्म में समान है नेक्श्ट है इसलाम धर्म के सस्तापक पेगंबर मुहम्मद का जन्म किस वर्स हुआ था तो इसमें option देखे 670 इसपी में 570 इसपी में 595 इसपी में या 622 इसपी में तो इसका जो right answer है वो है 570 इसपी में option B जो इसलाम धर्म के सस्तापक पेगंबर मुहम्मद का जन्म सबस्क्राइब सबस्क्राइब निम्लिखित युथ निम्लिखित में से कोड़ सिधान्त इवन दर्शन है बौध मत जैन मत सिख मत या वैशनमत तो इसा करने बात एक तो में जो राइट अंसर होगा वह प्षन बीजयन मत तुरितिया बौध सभा की सितल पर बुलाई गई थी जो right answer होगा से पहले इसके option देखें तक्ष शिला शारनात बौध गया पाटली पुत्र तो इसका right answer है option D पाटली पुत्र में तुरितिया बौध सभा को वहाँ पर आयुजित किया गया था पुष्टी मार्ग के दर्सन की इस्तापना किसने की तो ऑप्शन है इसमें चेतनिया, नानक, सूर्दास या बल्लभा चार्या तो इसका राइट आंसर है डी बल्लभा चार्या ने पुष्टी मार्ग के दर्सन की इस्तापना की थी बल्लभा चार्या ने आगे हैं समय निमलिखित में से किसने प्रतिपादित किया कि भाग्या ही सब कुछ निर्धारित करता है मनुष्य असमर्थ होता है तो इसका जो राइट आंसर है उसमें पहले option दिखते हैं जैनियो में बौदो ने आज जीवकों ने मिमान सकों ने तो इसका जो राइट आंस c आज जीवकों ने नेक्स्ट है उस स्थान का नाम बताए जहां गीत का स्री त्यागराज के समान में नियमित रूप से त्यागराज अराधना त्योहार मनाया जाता है तो इसके option देखिए अडियार तंजा दूर मामलम पूरम और उडपी ठीक है तो इसका जो राइट आं त्योहार किसके है तो इसके option है असमी लोगों के करभी लोगों के मनी पूरी लोगों के पोड़ो लोगों के तो इसका राइट अंसर है option c मनी पूरो लोगों के ये सारे त्योहार होते है रासलीला या उशंग लाई हरीबा आगे है इसमें अंतरास्टिया प्रशिद फरीदाबाद रहो तक इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी फरीदाबाद में अंतराष्टिय प्रशिद सुरजगुंड क्राफ्ट मेला लगता है फरीदाबाद में नेक्ट है नमलखित में से कौन सा हिंदु पर्व थारू जनजाती द्वारा शोक पर्व की रूप में मन मनाया जाता है तो इसका जो राइट आंसर है वो है दीपावली ठीक है जो थारू जनजाती द्वारा शोक पर्व की रूप में मनाती है दीपावली को उत्राखंड की किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेकने की प्रता है तो उप्शन है इसमें जोल जीवी मेला देवधुरा मेला गोचर मेला या गेंद मेला तो इसके जो राइट आंसर होगा वो है उप्शन भी देवधुरा मेला जिसमें की दो गुटों के बीच पत्र फेकने की प्रता है जो कि उत्राखंड का एक प्रशिद मेला है नेक्स्ट है वार्सिक पुसकर मेला किस राज्य में आयुजित किया जाता है तो आप्शन है राजस्तान, पंजाब, हिमाचर प्रदेश या इन में से कोई नहीं तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है राजस्तान, राजस्तान में वार्सिक पुसकर मेला आयुजित किया जाता है नेक्स्ट कॉशन देखे इसमें धार्मिक त्योहार डांडिया किस राज्य में उल्लास के साथ मनाया जाता है तो option है इसमें गुजरात, महारास्ट, मध्यप्रदेश या उत्तर प्रदेश तो इसका right answer होगा option A गुजरात में डांडिया जो त्योहार होता है उसे बहुत ही उलनाश के साथ मनाए जाते हैं तो ये गुजरात का ही त्योहार है नेक्स्ट है कोडांक जिसमें हिंदू पास्तुकला के अधभुद नमूनु वाला प्रशिद सूर्य देपता का मंदीर है किस राज्य में है तो इसका option है ओडिशा, गुजरात, करनाटक या मध्यप्रदेश तो इसका right answer है वो है ओडिशा ओडिशा में है कोडांक मंदीर होगा पहले उसके option देखे चोल चालू क्या पल्लाव रास्ट कूट तो answer है इसका option D रास्ट कूट ठीक है एलोरा के जो कैलास मंदीर के निर्माड के लिए किस वन्स ने जो पत्थरों की कटाई करवाई थी तो वो है रास्ट कूट वन्स आगे है इसमें नेक्स देखे देवघर इस्तित प्रशिद सिव मंदीर का निर्माड के सास्ट वारा कराया गया तो इसके option है राणा फणिक मुकुट राई राजा पूर नमल सिव बालक रुद्र प्रताप तो इसका जो राइट आंसर है वो है राजा पूर नमल राजा पूर नमल तो इसका जो option देखे भगवान विश्णू, भगवान सिव, भगवान बुद, जैन तीर्थंकर तो इसका जो right answer होगा option D जैन तीर्थंकर मांट आबू का जो दिलवाडा मंदीर है वो हो जैन तीर्थंकर को समर्पित है दिल्ली इस्तित जामा मस्जिद का निर्माड किसने कराया था तो option है इसमें अकबर सह जहां सेर सह हुमायो तो इसका right answer है option B सह जहां ने दिल्ली इस्तित जामा मस्जिद का निर्माड कराया था आगे हैं इसमें निमलिकित इस्थानों में से किस एक में रास्ट कुटों द्वारा एलोरा पहाडियों में निर्मित गुफा मंदिर इस्तित है तो इसके ऑप्शन देखे औरंगाबाद नाश्रिक ग्वालियर गुल कुंड़ा तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप् जो कि रास्ट कुटों द्वारा यानि कि रास्ट कुटों सद्वारा बनाए गया था ठीक है नेक्स्ट है कस्मीर के मारतंड मंदिर का निर्माण किसने कराया था तो कस्मीर का जो मारतंड मंदिर है तो वह किसने बनाया था उसका निर्माण किसने किया था तो आप्शन है चंद्रापीड, ललिता दित्या, आवंती वर्मन या दीदाने तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B ललिता दित्याने नेक्स्ट है जारखंड का सिमला किसे कहा जाता है तो इसमें option है हजारी बाग, नितरहाट, बौकरो या राची तो इसका जो राइट आंसर है वो option B राची को जारखंड का सिमला कहा जाता है नेक्स्ट हैस में भारत में सबसे बड़ा गुंबद, गोल गुंबद किस राज्य में इस्तित है गोल गुंबद के बात की गई है तो किस राज्य में है, option है इसमें बिहार, करनाटक, महाराष्ट या मध्यप्रदेश तो इसकी जो राइट आंसर है वो है करनाटक option B आगे है जाईपूर, दिल्ली, मत्रा तथा उजेन में जंतर मंतर के नाम से वैदशाला का निर्माण किस ने कराया था इसका जो राइट आंसर देखने से पहले option देख ले है सवाई राजा जैसिंग, राजा प्रताप, राजा मान सिंग या इनमें से कोई नहीं तो आंसर है सवाई राजा जैसिंग, option A option A is the right answer, सवाई राजा जैसिंग next है चितोड के दुर्ग में विजाई स्थम्भ का निर्माण किस ने किया था option है समें राणा सांगा, राणा रतिन सिंग, राणा हमीर देव या राणा कुमभा तो इसका जो right answer है वो option D, राणा कुमभा ने, चितोड के दुर्ग में जो विजाई स्थम्भ है, उसका निर्माण किया था, चितोड के दुर्ग के विजाई स्थम्भ का राणा कुमभा ने आगे बढ़ते हैं next पर, बिश्व का सबसे उचा कहा जाने वाला बिश्वा, शांति स्थूप बिहार में कहा है, बिहार में हैं लेकिन कहा है, पूछा है तो option देखे, वैशाली में, नालंदा, राजगिर या पटना, तो इसका जो right answer होगा, वो है option C, राजगिर में, ठीक बिश्वा के साथ नए अजूबों में, एक चिचेन, इटजा, तो इसका जो रोकेट का प्रक्षेपन करती है, तो इसका option देखे, श्री हरी कोटा, तारापुर, गुवाहाटी या ट्वामबे, ठीक है, तो इसका जो right answer होगा, वो है option A, श्री कोटा, श्री कोटा में, जो ह इसका जो भारत की अंतरिक शेजनसी है, तो रोकेट का प्रक्षेपन करती है, श्री हरी कोटा में, नेक्स्ट है, विश्वा के साथ नए अजूबों में, एक चिचेन, इटजा को समलित किया गया, वह कहाँ स्तित है, तो option है, इसमें मेक्षिको में, पेरो में, जार्डन मे या रोम में, ठीक है, चिचेन, इटजा, इटजा, पूछ है, तो इसका जो राइट आंसर है, वह है, मेक्सिको में, option A, नेक्स्ट परसन देखिए, इसमें, भारत के किस भाग में, बंबू, नृत्या, प्रशिद है, तो इसमें option है, नागलेंड, मीघालाई, मिज़ोरम, म नागलेंड, मनिपूर, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा, वह है, मीघालाई, option B, ठीक है, बंबू, नृत्या, प्रशिद है, मीघालाई, नेक्स्ट है, लोग नृत्या, राहुला का संबंध उत्र प्रदेश के निमने मैंसे, किस एक छेत्र से है, तो इसके option दे संगीत के सिदान्त की विवेचना कहां की गई है, तो इसके option है, रिगवेद में, अर्थावेद में, यजरवेद में, या शामवेद में, ठीक है, सास्त्र संगीत की सिदान्त की विवेचना की बात की गई है, तो ये option D है, शामदेव में, अगला question है, निमने खीत में से, क मद ठीक है तो बासुरिक के लिए प्रशिद जो वादक है वो है उप्शन जीरो नू मजुमदार नेक्स्ट है मधुबनी चितरकला सैली का सम्मंद किस राज्य से है तो इसका उप्शन है उत्या प्रदेश ठीक है तो इसका जो राइट आंसर होगा उप्शन भी जहांगिर ठीक है उस्ताद मंसूर जो की एक प्रशिद चितरकार थे वो जहांगिर के शाशनकाल के सबसे मसूर चितरकार थे प्रशिद चितरकार थे आगे हैं इसमें next question देखे कौन से सभ्यताओं ने गंधार कला सैली की रचना में साहिता प्रदान की है ठीक है तो option है इसमें भारती एवं रोमन, भारती एवं मिस्तरी भारती एवं यूनानी यूनानी एवं रोमन तो इसका जो right answer होगा वो है option C भारती एवं यूनानी ठीक है जो गंधार सैली की बात कर रहे तो वो हो साहिता प्रदान करती है जो सभ्यता है भारती एवं यूनानी की next है किसके किसके शाषन काल में राज किया धरम इसलाम समाप्त किया गया था ठीक है तो किसके शाषन में जो धर्म है इसलाम धर्म तो उसको समाप्ट कर दिया गया था आप्शन है इसमें बाबर अकबर बाबर अकबर सेरसा साहज़हा ठीक है तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है आप्शन नेक्स्ट है बाबर धर्म को मानने वालों की सरवाधिक संख्या किस राज्य में है तो आप्शन है इसमें बिहार करनाटक महाराष्ट उत्तर प्रदेश ठीक है तो इसका जो राइट आंसर है वो है महाराष्ट महाराष्ट में बाबर धर्म को मानने वालों की सबसे अधिक सं तो option देखिया अरुणाचर प्रदेश में, हिमाचर प्रदेश में, सिक्किम या उत्राखंड में जिसका जो right answer है वो option B हिमाचर प्रदेश में बौध स्थल का टैबो मत है ठीक है आगे हैं किस संत ने अदेदवाद का प्रतिपादन किया option है संक्राचार्य, रामनंद, कवीर या चेतन्या जिसका जो right answer है वो है option A संक्राचार्य, ठीक है संक्राचार्य ने अद्वितवाद का प्रतिपादन किया है next है छोटी तीज का त्योहार हिंदू पंचांग की अनुसार किस महा में मनाया जाता है जोटी तीज का त्योहार, ठीक है तो option है इसमें चेत, स्रावण, भाद्रपद या कार्तिक है, तो हिंदी महने बताए है तो छोटी तीज का त्योहार है, वो हिंदू पंचांग के हैं, किस महने मनाया जाता है, तो इसका जो right answer होगा, वो is option B, स्रावण के महने छोटी तीज का तोहार मनाया जाता है अगला question, निमलिखित में से किस स्थान पर कुम्भ मेला का आयोजन नहीं किया जाता है तो पूछा नहीं किया जाता है, तो option देखिए इसमें इलहाबाद, भोबाल, हरिद्वार या नाशिक, ठीक है तो कौन सी ऐसे जगा जहाँ पर कुम्भ मेला नहीं किया जाता तो इलहाबाद में भी कुम्भ मेला होता है, हरिद्वार और नाशिक में भी होता है तो भोबाली वो जगा है जहाँ पर कुम्भ मेला नहीं होता है नेक्स्ट है मंदिरों की उत्री सहली किस नाम से जानी जाती है ठीक है मंदिरों की जो उत्री सहली है इसमें option देखे द्राविड, नागर, बेशर या इन में से कोई नहीं तो इसका जो राइट अंसर है वो है option B नागर मंदिरों की जो उत्री सेली होती है उसे नागर के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट है बहुत गया इस्तिद प्रशिद महाबोधी मंदिर का निर्माण किसे साशक ने कराया था तो इसका option देखिया अजाद सत्र, अशोक, देवपाल, धर्म, पाल ठीक है प्रशिद विजाई विठल मंदिर जिसके चपन चक्षित स्थंब संगीत महाई इस तर निकालते हैं कहां अवस्थित है ठीक है तो option है इसमें बेलूर, ब्रधा जलम, हमपी या स्री रंगम ठीक है तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C हमपी इसका जो राइट आंसर होगा option A कुतुब मिनार का निर्माण किस शाषक ने पूरा कराया था option है इसमें कुतुब दी नेवक, इल्तुतमिस, फिरोज, शाह तुगलक या अलाव दिन खेल जी तो कुतुब मिनार का जो निर्माण है वो हो पूरा किया था option B इल्तुत मिसने next है एत माओ दौला का मकबरा आगरा में किस ने बनवाया जिसका option है अकबर, जहागीर, नूर जहाँ, साह जहाँ जिसका जो राइट आंसर होगा वो है option C नूर जहाँ ने एत माओ दौला का मकबरा जिके आगरा में है नूर जहाँ ने बनवाया था next है साची स्तूप का निर्माण किस ने कर आया था option है चंद्रगुप्त, गौतम बुद, महावीर, अशोक option D इसका राइट आंसर है next है अंगकोरवार्ट मंदिर समुह किस देश में इस्तित है तो इसका option देखें इंडोनेशिया, कंपुचिया जिसे कंबोडिया भी कहा जाता है स्री लंका या म्यामार में तो इसका जो राइट आंसर है वो है option B कंबोडिया, कंपुचिया अगला question है इसमें इंडोनेशिया में उस मंदिर का क्या नाम है जहां रामायन और महाभारत के चित्र बनाए गए हैं इंडोनेशिया का वो कौन सा मंदिर है पुचा है तो option है इसमें बोरो बुदूर, क्यलाशनात, अंगोरवाट, ब्रिहदिसवाडा ठीक है तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है option A बोरो बुदूर ठीक है बोरो बुदूर वो मंदिर है इस मंदिर का नाम है जहां पर की महाभारत में जो रामायन और महाभारत के चित्र बनाए गए है नेक्स्ट है इंद्रा गांधी रास्टिया मानो संग्रहालाई कहां है तो option है इसमें गुवाहाटी, बस्तर, भोपाल इसका राइट आंसर है भोपाल इंद्रा गांधी जो रास्टिया मानो संग्रहालाई है तो वो हाँ भोपाल में इस्तित है अगला question है निवलिखित में से किस भाषा को केंद्रिया सरकार द्वारा स्रव्य भाषा यानि कि क्लाशिकल भाषा का दर्जा दिया गया है तो इस केंद्र सरकार की द्वारा तमील भाषा को आगे है भारत की तीसरी सरवाधिक बोली जाने वाली भाषा है तो इसका option है तेलगू तमील मराथी या बांगला तो इसका राइट आंसर होगा तेलगू option A ठीक है जो तीसरी सरवाधिक बोलने जाने वाली भाषा है next है कुरियर सेवा से प्रतिसपरदा के लिए भारतिय डाक विभाग ने दुत डाक सेवा का आरंब किया है जिसे कि स्पीड पोस्ट सर्विस भी कहा जाता है तो आरंब कभी किया है उसका ठीक है तो इसका ओप्शन देखिया है सेवा में जो प्रतिसपरदा के लिए भारतिय डाक विभाग ने दुर्टिस डाक सेवा स्पीड पोस्ट की सर्विस की स्टार्ट की है तो वह की है ऑप्शन डी 1986 में से स्टार्ट की है नेक्स्ट है यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर पिन 6 से सुरू हो तो वह डाग घर संभाव तो किस राज्य से इस्तित होगा ठीक है पूछा गया तो कि जो 6 से सुरू हो पिन तो ऑप्शन है इसमें महाराज्च केरल करनाटक अंध्रप्रदेश ठीक है तो यह थे भारत की कला एवन संस्कृति से रिलेटेट कुछ इंपोर्टेंट क्वेशन आंसर तो वीडियो अच्छा लागा हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए